नेक्स्ट कॉलर अम्बाला से हैं ललित हमारे साथ स्वागत है ललित जी जी सवाल क्या है आपका यारी शरीर में एक तो रसोली होगी चोटी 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 सी आपकी उमर कितनी है आपको एक फोटी नाइन अजी चोटी नाइन अचा देखिए लएसन खूब खाया करिये अद्रख हूब खाया करिये और जीरा हूब खाया करिए यह काने में गिराम पानी मिला के रोज गरम पानी में पी लिया करिए दिन में एक बार कम असकम तो आपकी ये बहुत टाइम लगेगा लेकिन इनका पिखलना मुमकिन है जी आजमगर से अगले कॉलर है संजे हमारे साथ स्वागते संजे जी हालो जी नमस्कार सवाल करिए जी आदाब आपको कुछ एकसरसाईज और कुछ दवभा बताते हैं Егоons पहली आप तोड़ा सभी उम्र बता दीजेगा अब आपको कुछ's and exercise और क कुछ's दवभा बताते हैं और आप थोड़ा सायम रखना क्योंकि ये दवाएं पांच-देश दिन के बात फाइदा करेंगी इतना सायम आपके अंदर होना चाहिए और रोजाना जरा सा फाइदा करेंगी तोड़ा सा जरा सा और लेकिन दो तीर महीने होते होते आपका रोगमुक्त होना मुम ठीक हैं ये दो चीजें एक तो और एक एक्सरसाइज बता रहा हूं ये तेखिए ये आपको रोजाना चार मिनट करनी आए ये कान अपने कंदे से मिलाना है जैसे मैं मिला रहा हूं और चार मिनट ऐसे ऐसे चार मिनिट अच्छा चार मिनिट कोई नहीं कर सकता एक साथ तो एक एक मिनिट करके करिए आदा आदा मिनिट करिए लेकिन चार तुनी आठ मिनिट होनी चाहिए ठीक है एक ही एक्सेसाइज अब आपको दवा मैं बता रहा हूँ कैपसूल टी केर टी फोड टाइगर कैपसूल टी केर सुबा शाम खाना चुरू करें पांच से दस दिन आप मुझे से कुछ नहीं कहेंगे और एक महिने जरू कहेंगे एक महिने में आपको इतना फायदा होगा कि आपको इसमनान हो करेंगे और बहुत दिन तक महनत नहीं करना चार-पांच महिने लगातार आप इसे इस्तमाल करेंगे तो आपको ठीक होना मुम्किन है जी बदाईू से अगले कॉलर है धीरज हमारे साथ स्वागत है आपका नीरज जी स्वागत है आपका मैं मेरा फादर का एक्सिडाइड हुआ था ठीक है उनका चालसा लोग है इस्पाइड को इंजरी हुए तो उनकी सवाइकर में चॉट है तू थी फोर और सेविन में और इदर लंबर में 5 में है 5 और 6 में और वो शुगर के मरीज है ठीक है ए च्छिए उनकी 62 अचा उनके हाथ पेर काम करते हैं दोनों थोरे इसाम करते हैं जो फिंगर सजी से काम नहीं अगर ऐसे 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 मारा जाये तो उनने पता चलता नोचा जाये तो अब आज तर आज कल उनको रात को बात दूम बहुत ज़़गा ती है खंसे 15 16 बार जाते है और कभी-कभी मोशन में बड़ी दिश्ट आ रही है ठीक है ठीक है अच्छा देखिए उनको बहुत खयार लगते वाला आप जैसा बेटा ही चाहिए और सबर वाला इलाज है शुगर की तो दवा खाते हैं शुगर वाले कोई प्रॉब्लम होती है और शुगर की दवा वाल जाए और उजाना तो शुगर कंटॉल होने लगती जिससे पिशावाना कम हो जाता है रहतून का सिरका तीन चमच पानी मिलाकर पीते हैं लेकिन मेरा मेरी नजर उनके दूसरे मर्स पर है जो बहुत चैलेंजिंग है देखो बटा आप समझदार बच्चे हो दवा भी बतात असली लेना है रो मेटरिल लेना बस सो दो सो गिराम खरीद लिए दो सो गिराम खरीद लिया तो समझदो आपके पिता जी जब तक ठीक नहीं होंगा जब तक वो खतम नहीं होता ऐसा मरीजों के साथ उसका रिजल्ट है लेकिन कड़वा बहुत होता नकली बहुत मिलता है आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम खाने के पश्चाथ आप उन्हें बगर चेर्बी के दूस से पानी से दे सकते हैं और अगर यह नहीं मिले तो आप कैपसूल टी के और सुबा शाम दे सकते हैं इसी तरह एक एक कैपसूल और बहुत ख्याल लखिए अगले आदा पांच-छे महीने में एक बहुत अच्छे रिजल्ट आपके पिता जी के लेकिन जैसी वो चलने लगें और एक्टिव हो जाएं वो महनत का कोई काम नहीं करें बस काफी दिन तक जब तक डॉक्टर से मश्वरा ना लें ठीक होने के ब रिजक का जी वालिकुम स्क्राम बताये है बडा उपर वाले का हैसान अब बताई कैसे है हाकिम साफ मुझे मेरे उमध चालीक साल है और मेरा जो है पटास के दी मेरा वगन है मुझे क्या बीटी की प्रोब्लम है तो मुझे बुट्मा में दर्द होता है मुझे 3-4 साल पर पीछ के नीचे के रिल्ट की दिखी में दर्द हो था जल्ट मुझे वो प्रब्लम है और मुझे नंजला का भी प्रब्लम है ज़ते हैं बाल बाइट होगे और मेरे अंकम पेन बाल पर प्रफ़ज के बाल प्रफ़ज के वो भी सफद होगे जूर उसके बताता हूं आपको दो देखे आपको लेना है जैतून का सिर्का रोजाना रात को तीन चमच छोटी चाय के चमच पानी मिलाके रात को पी के सो जाय करिए यह आपके बीपी का खबर लेगा और लीवर की खबर लेगा और बहुत सारे फायदे पेट की प्रॉबलम पेहल होगी एसी डिटी गैस यह वो लीवर ठीक हो जागा तो यह सब ठीक हो जाएंगे ऐसा मेरा तजर्बा है और जो दर्द की प्रॉबलम है उसके लिए गौन सियाह आता है काला गौन आदा आदा ग परिशानियां ठीक होना मुम्किन है जी नेक्स्ट कॉलन है अजे जबलपूर से हमारे साथ स्वागत है अजे जी हान जी बोलिये क्या जानना चाहते हैं आपके दोनों हाथ दर्द रहता है जल गयता है ठीक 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 तो जावा आपका बढ़ गया तर पाच में हो रहा है लेकिन जलन पहुत होती है तर फिजी ठीक ठीक देखिए अभी तो ताजा ताजा जला है यह जलन होगी और जब भी जलन हुआ करें तो आप बिलकुल ठंडे पानी में या बरफ हो उसमें आप अपने हाथ डाल लिए करें जो ताजे जले हैं या आज जले हैं या कभी जलेंगे या बहुत दिनों होगा जले वे जलन का एक बहतरीन इलाज है कुछ भी आप उसमें लगा लें कोई हल्दी लगाता है कोई चूना लग ले ठंडे पानी में फौर हम जलन खतम हो जाती है इससे आपकी इसकिन भी पुखता हो जाए मजबूत हो जाएगी बार बार ठंडे पानी में डालने से और इस पर आप वो आता है कैस्टॉल ओयल कैस्टॉल ओयल मतलब अरंडी का तेल हम आसान जबान में कहते हैं यह लगा थोड़ा और बरदास की चंड महीनों में आपका फाइदा होना मुम्किन है एंपी से अगली कॉलर है रुखमणी रमन पांडे जी हमारे साथ स्वागत है आपका हां जी हां जी मैडम जी है हमारे स्वागत है चंड रोग टाइट का रोग है ठीक है एच क्या है आपकी यह हमारी है अच्छा इलाज है स्किन का अगर आपको यह जैतून का नमक मिल जाए नमक जैतून तो यह चुटकी है इसमें जितना आता है इतना आप पानी मिला के सुबा और शाम पिया करें यह आपको दो चार दिन में ही फाइदा शुरू करेगा लेकिन आपको महीनों लेना पड़ेगा अच्छा इसको ऐस्टेक जैतून भी कहते हैं इंग्लिश में और रसायन जैतून भी कहते हैं यह दिन में दो तीन बार लिया जा सकता है और यह आप लेंगे तो आपका खायदा होना मुम्किन है जी ग्वालियर से अगले कॉलर है योगेंदर जी हमारे साथ स्वागत है आपका हान जी टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजे सवाल करें अपना है जी बताईए जी बहुत कम उमर है कितना दीन हो गए योगेंदर यादव साफ आप जी यादव साथ आपकी बात तो पहुंच गई है अभी रास्ते में हैं लेकिन हमार तक पहुंच चुकी है आप टीवी से सुनेंगे तो हमारा जवाब भी आपको बहुत देर में मिलेगा फौन से सुनेंगे तो जल्दी मिल जाएगा योगेंदर यादव जी ये जो चाहिए तो वो दवा खाते रही है और परहज भी करिए पैदल भी चलिए गंटा धूप में और पांच वार पानी भी पीजे गरम ये भी बहुत सेहत की निशानी है टावटी इससे भी कम होती है लेकिन एक नस्खा ऐसा है जो शुगर वालों के लिए एक वरदान है उनका सिर्का आता है आप तीन चमच रात को पानी मिलाकर ग्लास पानी में एक ग्लास पानी मिलाकर पी लिया करिए आप हर तरह से एक्टिव और मजबूत रहेंगे शुगर कंट्रोल इस तरह रहेगी एक जगा और आप बहुत सहत्मत जिंदगी गुजार सकते हैं ऐसा करने के बाद वो दवा भी खाएं जो खाते हैं और तीन चमच सिर्का एक बार या दो बार पानी मिलाकर पीना सेहत की निशानी